जहारखन राज दफादा चोकिदार पंचायद दौरा चोकिदारों की छे सुत्री माहों के लेकर राजभुण के समख्ष राची में और निश्चिन कालिन धर्ना परदसन बुद्वार को चोदवे दिन भी जाली रखते हुए आज से करमबन आमरन आंसर शुरूग किया गया आज पहला दिन के दस बज कर बीस मिनट से राज अध्यच करमबन आमर आंसर पर बैठ गया हैं जिसकी अध्यच पर राज अध्यच करमबन आमर आंसर पर बैठ गया हैं जिसकी अध्यचता राज अध्यच करमबन आमर आंसर पर बैठ गया हैं जिसकी अध्यचता राज प्रदश बेटे हुए हैं जानेगे कि अभी तक जो इतने दिनों से धरणा पर बेटे हुए है, उनक्ते वहा हुआ, Bachelor about me, आया नहीं आया जानूगा मैं करिशी से अभी तक जो आज से तो निशित करें धर्णा है आज से बाबा साहब डॉक्टर भीम राव अम्बेदकर जी का महा परिनिर्वान दिवस है और हम लोग ने कल फैसला किया था कि बाबा साहब डॉक्टर भीम राव अम्बेदकर के महा परिनिर्वान दिवस के अशर पर हम लोग करमबद आमर अंसन सुरू करेंगे जो धर्ना परदर्शन चल रहा था उसमें हम लोग ने कुछ बदलाव किया है और हम अपने सरीर पर कॉस्ट हम अपने सरीर को कॉस्ट में डाल करके हम सरकार तक अपनी बात प करने के लिए हम लोगों को कोई जानने के लिए नहीं है लेकिन इस बीच में राजद के आज आये हैं जो पसुफ पालक पर कोस्ट है राष्टिय जानता दल के उसके परदेशा धक्ष गौरी संकर जादो जी आये थे और इनके पहले एक माननिय विधायक अमित कुमार खुलनिवासे लोग है चकुदार लोग और धरती पूत्र हैं हैमन सोरेन जी इन लोगों की समस्या का समधान करने के लिए नहीं नियमावली बनावे और इनका काम करें अगर यह काम नहीं करेंगे तो इन लोगों को बहुत मुश्की लोग है और जब सत्र चलेगा तो हम इ पिनायों है राष्टिय जानता है दल के नेता तो उनको मैंने कहा कि आप जो ये आपकी सरकार आप हिस्थार यह स्वियर जानता है नियुक्त के लिए उनसे अनूरूद कि जो हमारी समस्या है सवा बिमुक्च मुक्दारों को पुना जगदान कराने की समस्या है जो एक जनवरी 1990 के बाद सवा निवरीत हुए हैं उनके आस्तरीतों को सभी नियमों और परक्रियाओं को सिथिल करते हुए नियुक्त करने की समस्या है तो ये सवाल आप अपने मंत्री जी के थुरू या खूद सरकार से कहिए कि हमारी मांग पूरा करें ये सब आदिवासी मोल निवासी हैं और माननीय मुख मंत्री जी ने कहा था कि हम ये काम करेंगे तो उनको करना चाहिए अब समय इनका भी वीत रहा है इसलिए हम लोग आज यहां सणक पर आए हैं और हमारे ये जो काम है ये नई नियमावली बनावे या द्यादेश चारी करें तब इनके समस्या का समधान होगा कानून बनावे और हम लोग के नेता महान समाजवादी नेता डाक्टर राम मुनहर लोहिया राम ओ अधेसनी ये लोग थे और उनलोह काना था कि कानून खेत खलिहान और सणकों पर बनते हैं और मुहर लगती है संसद और विधान मंडलों में तो हम सणक पर आए हैं और यहां से आपको सक्ति जरूर मिलेगी और जो पदाधिकारी इसमें कोई तक्निकी बादा बताते हैं तो उसको आप दूर करिये गरीब लोग हैं और गरीब लोग लोगों को मदद करना यह उपर वाला आपको दुआ देगा आप फलिएगा फलिएगा चकुदार लोग भी संकट में करिये गरीब आतमी है बेजुआ बेजुबान लोग हैं और वैसे जगह पर काम करते हैं जहां आपकी ससस्त्र पुलिस नहीं जाती है रात में वैसे जगह पर चुकुदारलोग काम करते हैं कोई नए लोग इसके बारे में सुचना नहीं दे सकते हैं मैं बेरोजगारों के बारे में भी कहना चाहता हूँ आपके चैनल के माधियम से कि जारखन चकुदार संबर्ग निया मावली 2015 में बनी थी और उसमें प्रावधान है कि 100 से 120 अवास्तिये घरों पर एक चकुदार नियुक किये जाएंगे तो 100 से 120 अवास्तिये घरों पर आप नया बीट सिरिजित करिए और उस पर विगयापन निकाल करके आप भाल करिए एक बीट में हम समझते हैं कि कम से कम 4-5 नया बीट बन सकता है और जो लोग बेरजगार है उनको और भी रोजगार मिल सकता है लेकिन जो पुराना बीट है पुराने लोग हैं चाहिए सेवा भी मुक्त चाहिए उजी है उनस पर आप भी गयापन मत निकालिए और जहां निकाले हैं उसको रद करिए जहां नहीं निकलायस पर रोक लगाए और ये पुराने बीट पर पुराने लोगों को और नया बीट पर नहीं लोगों को बहाल करिए हम आपके माद्यम से सरकार को संदेश देना चाहते है सर ये आपको क्या लगता है सरकार गंभीर है नहीं है कुछ ऐसा लगता है जो आपने इतना दिन से आप बेठे हुए आज से अनिश्चित कालिन धर्ना आपने दिया है तो क्या आपको लगता है देखे माननीय मुख मंत्री हेमन जिसे जब हमारी पहली बार मुलकात हुई थी इस सरकार में और जब सारा मामला मैंने उनको बताया था और कहा था कि बिग्यापन निकलिये गाते सारे लोग पाहर हो जाएंगे दो परसंट भी बाल नहीं होंगे तो उन्होंने कहा था कि चैकुदार दख्धारों के मामले में सरकार बहुत गंभीर है आप घबडाईए नहीं हम काम करेंगे तो हम समझते हैं कि सरकार गंभीर है लेकिन इनके अंदर जो काम करने वाले बरिये पदाधिकारी हैं इस मामले में जरूर कहीं न कहीं अडांगा डाल रहे हैं और वो गंभीर नहीं है चकुदारी बेवस्था के बारे में यही रोना है कि चकुदारी बेवस्था का महत न निर्वाचित जन परतनिरी समझ रहे हैं और नहीं इनके पदाधिकारी जो हैं अफसर लोगों समझ रहे हैं कि यह समझाए अंगरेजों ने इनका महत अंगरेजों ने समझा था और गुप्त काल से ही काम कर रहे थे अज जब साक आए हून आए मंगोल आए किसी ने कुछ नहीं किया लेकिन अंगरेजों ने चकुदार दफदारों को कोडिफाइट किया इनके लिए 1870 में अधिनियम बनाया कर्तव और दाइत निराइत किया और निक्ती परकिरिया निराइत किया उस समय कोई चकुदार अगर कहीं हत्या हो गई है अब उसकी सुचना अगर थानेदार को देते थे तो उनको 20 रुप्या इनाम मिलता था 1870 में आज एक पैसा नहीं मिलता है आपको मैं उधारन दे सकता हूँ कि हजारी भाग जीला में एक ऐसा जंगल है जिस जंगल में आज ही ससास्त्र पुलिस नहीं जाती है उस जंगल में चार चकुदार जा करके बारा बजे रात में लवारिस लास ला करके विस्नुगर थाना को लेकिन उनको एक पाई इनाम मिलना तो दूर उनके सर्विस बूप में यह भी नहीं लिखा गया कि यह सब चकुदार लोग सासिक काम किया है यह भी हमारे सब इस तरह की नहीं साफी हो रही है यह तो छोड़िए यह भी हो गया आप दूसरी बात है कि एके जगा पर एके घ लुक्णा करम में सिपाही सहीद होते हैं चकुदार वी सहीद है यह सिपाही को राज्किय सम्मान मिलता है और कुछ नहीं मिलता है यह एक महिना पहले की बात है या चंदवाध हमाना है लातेहार जिला में वहाँ साधीक अंसारी को गोली मारके हत्या कर दिया सब ड्यूटी में उसको राज संक्राज किये सम्मान मिला क्यों नहीं मिला वह भी आदमी विधी विवास्था में था ड्यूटी पर था और गोली मार दी गई उसको लेकिन उसके दास अंसकार में कौन महाकामा गया सरकार के तरब उसको क्या सम्मान मिला है हमारे साथ इस तरह कानिया हो रहा है यह जो सिपाही काम करते हैं वो संगीन के साहे में काम करते हैं और उन्हीं लोगों के बीच में काम करना उपद्रों मचाते हैं तो हम जब सहीद होते हैं सरकार को मदद करने में सहीद होते हैं तो हम सम्मान से भी गया बहुत ही ये मारमिक केडी सिंग जी जो बोले हैं सबसे बड़ा चीज है कि एक सिपाही जो सहीद होता है उसको मान समान मिलता है एक चोकिदार दफादार होते हैं उनका कुछ नहीं होता है वहीं जो साथ ही काम करते हैं इनके पास ना अथियार है ना कुछ है और उनके बीच में ही काम करते हैं बहुत मैं भी सरकार से निविदन करता हूं खासकर करके हेमन्दा तनी सुन दाजा सुन तनी इस सब के पीड़ा हम देवानन पब्लिक ट्रेटिंग को